कृष्ण ने अश्वत्थामा को अपना सुदर्शन चक्र क्यों देता है? जैसे बताया जाता है कि महाभारत काल में अश्वत्थामा के पास अनेक शक्तिशाली शस्त्र थे, जिसमें अश्वत्थामा के पास ब्रह्मशिर तथा नारायण अस्त्र जैसे विनाशकारी अस्त्र थे। लेकिन अश्वत्थामा इन अस्त्रों की प्राप्ति से संतुष्ट नहीं था। वे चाहते थे कि उन्हें सुदर्शन चक्र की प्राप्ति हो जाए ताकि वे युद्ध में अजय हो सके। और यही सोचकर भगवान श्री कृष्ण के पास गए। तब भगवान श्री कृष्ण ने उनका स्वागत बड़े प्रेम से किया और अश्वत्थामा ने भगवान श्री कृष्ण के पास जाकर कहा कि वासुदेव, आप मुझे अपना सुदर्शन चक्र दे दीजिए और बदले में मुझसे मेरा ब्रह्मास्त्र ले लीजिए। और तब श्री कृष्ण ने कहा कि मुझे तुम्हारा कोई भी अस्त्र नहीं चाहिए, लो सुदर्शन चक्र को धारण करो। लेकिन अश्वत्थामा सुदर्शन चक्र को धारण करना तो दूर, वह उसकी मात्र रोशनी से ही जलने लगे। तब अश्वत्थामा ने क्षमा मांगने पर भगवान श्री कृष्ण का सुदर्शन चक्र वापस ले लिया। और दोस्तों यहाँ तक कि बताया जाता है कि जो अश्वत्थामा थे काफ़ी लोचीले और काफ़ी विनाशकारी बताए गए थे। और ऐसे दोस्तों फैक्ट जानने के लिए प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों महाभारत काल के तीन ऐसे व्यक्ति जिनको पता था कि पहले से ही महाभारत होने वाली है। कौन है तीन व्यक्ति, चलिए दोस्तों जानते हैं। जैसे ही बताया जाता है कि महाभारत काल के तीन सबसे रहस्यमय व्यक्ति, जो नंबर तीन पर बताया जाता है सहदेव। दोस्तों पांडवों के सबसे छोटे भाई सहदेव भविष्य में होने वाली घटनाओं को पहले से ही जान लेते थे और महाभारत में होने वाली घटना को उनको पहले से ही पता था। लेकिन भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें श्राप देते हैं कि यदि इसके बारे में किसी को बता देंगे तो उनकी मृत्यु हो जाएगी। और नंबर दो पर आते संजय। दोस्तों महर्षि वेदव्यास को संजय को दिव्य दृष्टि दी थी, जिसकी मदद से वे धृतराष्ट्र को महल में बैठे बैठे कुरुक्षेत्र का हाल बताया करते थे। और अर्जुन के बाद संजय ही थे जिन्होंने गीता का उपदेश सुना और साथ ही साथ भगवान श्री कृष्ण के दुर्लभ विश्व स्वरूप दर्शन भी किए थे। और नंबर एक पर बताया जाता है जो काफ़ी सबसे बड़े धनुर्धर थे वो थे बार्बरिक, जो महाभारत के सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर में से एक कहते हैं कि पूरे महाभारत युद्ध को ख़त्म करने के लिए बार्बरिक के तीन ही बार काफ़ी थे। लेकिन महाभारत युद्ध को संतुलन बनाए रखने के लिए श्री कृष्ण ने अपनी माया से उन्हें युद्ध में भाग लेने नहीं दिया था और बार्बरिक को आज खाटू श्याम जी के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों क्या आपको इससे पहले तीन व्यक्ति।